Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Sugandha Sharma और आज के वीडियो में हम बात करेंगे Singapore Airlines की तरफ से cabin crew vacancies के बारे में, जिसके लिए मैन एंड वुमेन दोनों अप्लाई कर सकते हैं, फ्रेशर्स एंड एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स दोनों अप्लाई कर सकते हैं। हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे सबसे पहले Singapore Airlines के बारे में, यानी इन वैकेंसीज़ के बारे में, सेकंड इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, थर्ड इसके लिए आपको अप्लाई कैसे करना है एंड फोर्थ इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा। सबसे पहले इन वैकेंसीज़ के बारे में डिस्कस करते हैं। देखिए, Singapore Airlines जो है एक इंटरनेशनल एयरलाइन है, यानी अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आपको सिंगापुर में रह के जॉब करनी है, India में रह के नहीं करनी है। लेकिन जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता तब तक आपको बाहर नहीं जाना पड़ेगा इंटरव्यू के लिए। आपके जो इंटरव्यू राउंड्स हैं वो India में ही रह के होंगे। सेकंड, ये एक फाइव स्टार एयरलाइन है, यानी जैसे आपने एतिहाद, एमिरेट्स, कतर के बारे में सुना होगा, काफ़ी फेमस एयरलाइंस हैं, वर्ल्ड क्लास सर्विसेज हैं, इनकी पैसेंजर्स के लिए भी बहुत अच्छी हैं और जॉब करने के लिए भी बहुत अच्छी हैं, क्योंकि सैलरी अच्छी पे करती हैं, पर्क्स अच्छे मिलते हैं, फैसिलिटीज़ अच्छी मिलती हैं। नाउ ये जो मैं वीडियो बना रही हूँ, जिन वैकेंसीज़ के लिए बना रही हूँ, उसके इंटरव्यूज़ जुलाई 2023 में होंगे, जो India में ही होंगे। लेकिन ये वॉक इन इंटरव्यू नहीं है, यानी इंटरव्यू की कोई डेट, प्लेस, टाइमिंग नहीं दी है जब आप जाके इंटरव्यू दे सकते हैं। इसके लिए पहले आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है और वो ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो गई हैं। तो इसके लिए जो ऑनलाइन एप्लीकेशंस हैं वो इलेवेंथ जून तक ओपन है, ग्यारह जून तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब हम इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया डिस्कस करते हैं। सबसे पहले कोई भी इंडियन इसके लिए अप्लाई कर सकता है एंड गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों ही इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। सेकंड, इसमें ऑल दो ऑफिशियली एज मेंशन नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूं इसमें मिनिमम 18 ईयर्स एज मांगते हैं। अगर आपकी एज 18 से कम है तो आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे। क्वालिफिकेशन में मांगा है मिनिमम ग्रेजुएशन, यानी दूसरी जो एयरलाइंस हैं वो ट्वेल्थ पास कैंडिडेट्स मांगती हैं, but Singapore Airlines minimum graduates मांगती है। आपने चाहे किसी भी ईयर में कितने भी परसेंट से और किसी भी स्ट्रीम में अपना ग्रेजुएशन किया है चलेगा। अगर आप अभी लास्ट ईयर लास्ट सेमेस्टर में हैं, I am not very sure last year के लिए तो आप नहीं अप्लाई कर सकते, लास्ट सेमेस्टर के लिए may be you can apply, क्योंकि इससे पिछली जो Singapore Airlines की वैकेंसीज़ हैं, जिस टाइम मैंने Singapore Airlines के लिए इंटरव्यू दिया था, which was I think five years back, maybe five six years back, उस वक्त जो आ, मेरे साथ कुछ लड़कियां थीं जिन्होंने इंटरव्यू दिया था वो लास्ट सेमेस्टर में थी एंड उनको एक्सेप्ट कर लिया गया था, उनकी एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो गई थी, बट वो पाँच छः साल पुरानी बात है। अभी लेटेस्ट क्या है वो यहाँ पे मेंशन नहीं है, लेकिन जो शुरू का प्रोसेस है वो ऑनलाइन होगा, तो मेरी पर्सनल सजेशन ये होगी कि आप ऑनलाइन अप्लाई करके देख सकते हैं। तो इसके लिए मिनिमम ग्रेजुएशन मांगा है। हाइट की बात करें तो फीमेल कैंडिडेट्स के लिए minimum height 1.58 metres and male candidates के लिए मिनिमम 1.65 मीटर हाइट मांगी गई। इसके अलावा फ्रेशर्स इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा है किसी भी तरीके का, लेकिन अगर आपको कोई भी वर्किंग एक्सपीरियंस है उसको हमेशा अपनी एप्लीकेशन में ज़रूर मेंशन करें, because something is better than nothing. और स्पेशली अगर आपको हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री का एक्सपीरियंस है तब तो आपको बिल्कुल ही मेंशन करना चाहिए।
Now willingness to relocate to Singapore, यानी जैसा कि मैंने वीडियो के बिगनिंग में बताया कि अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो आप सिंगापुर में रह के चांगी एयरपोर्ट पे मोस्ट प्रोबेबली, बट कोई भी हो सकता है आपका फ्लाइंग बेस, वहाँ पे रह के जॉब करेंगे। तो आप अगर इस चीज़ के साथ अग्री करते हैं then only you should apply for this. Lastly इन्होंने मांगा है कि आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी होनी चाहिए, कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा, बिल्कुल भी रुक रुक के अगर आप बोलते हैं इंग्लिश या फ्लुएंटली नहीं बोल पाते हैं तो आपके सिलेक्शन के चांसेस कम हैं। कुछ लोगों की इंग्लिश बहुत अच्छी होती है जब वो उसको लिखते हैं, लेकिन जब वो बोलते हैं तो उनकी कम्युनिकेशन स्किल्स उतनी अच्छी नहीं होती। तो इसमें ये चीज़ भी मांगी है कि आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होनी चाहिए। इसके अलावा आपकी प्लीजिंग पर्सनैलिटी होनी चाहिए, यानी some people have good communication skills, उनकी इंग्लिश भी अच्छी होती है बट पर्सनैलिटी थोड़ी सी डल होती है। तो जब आप अपने आप को वहाँ पे प्रेजेंट करें इंटरव्यू में तो काफ़ी प्रोफेशनली अपने आप को प्रेजेंट करें। ये सब ही इसमें मांगा है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के लिए, इसके अलावा और कुछ नहीं मांगा है। अब इसके लिए अप्लाई कैसे करना है, डिस्क्रिप्शन में मैं आपको Singapore Airlines का जो ऑफिशियल पेज है उसका लिंक दूंगी। जब आप उस पर पहुंचेंगे तो एक इस तरीके का पेज खुलेगा जहां पे आप देख सकते हैं एक कॉर्नर में लिखा हुआ है अप्लाई नाउ. जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे अप्लाई नाउ पे तो एक इस तरीके का पेज खुलेगा आपके सामने, जिसमें आपको ये फॉर्म फिल करना है। चार से पाँच पेजेस का ये फॉर्म है जिसमें आपकी पर्सनल डिटेल, क्वालिफिकेशन डिटेल, अगर आपको कोई वर्किंग एक्सपीरियंस है तो आपकी वर्क डिटेल्स और कुछ बेसिक क्वेश्चंस हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं इस चीज़ के ऊपर वीडियो बनाऊं कि इस फॉर्म को कैसे भरना है तो आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं। अगर आप खुद भर लेंगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप इसको खुद भी भर सकते हैं। लेकिन ये चार पाँच पेज का फॉर्म है, थोड़ा सा लंबा है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। फॉर्म फिल करने के बाद आपको अपना एक सीवी भी इसमें अपलोड करना होगा, तो आप पहले अपना एक सीवी तैयार करके रख लें और उसके बाद ऑनलाइन अप्लाई करना शुरू करें, वरना बीच में जब वो सीवी रिक्वायर्ड होगा तो आपको एप्लीकेशन बीच में ही छोड़नी पड़ेगी। जब आप ये पूरी एप्लीकेशन भर देंगे, अपना सीवी भी अपलोड कर देंगे, तो 10 से 15 दिन के बीच में आपको एक कंफर्मेशन मेल आएगा अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो। अगर आप सेलेक्ट नहीं होते हैं तो आपको कोई रिप्लाई नहीं आएगा, सिर्फ जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट होते हैं सिर्फ उन्हीं को रिप्लाई आता है। यानी अगर आपको अराउंड फाइव सिक्स जुलाई तक कोई रिप्लाई नहीं आता है तो आप समझ जाना कि आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है। वो लोग जिनका सिलेक्शन हो जाएगा उनका जो सेकंड स्टेज होगा वो वीडियो इंटरव्यू होगा, जिसमें आपके सामने लिखे हुए आएंगे कुछ क्वेश्चंस। ऐसा नहीं है कि उसमें कोई आपके सामने बैठ के आपका वीडियो इंटरव्यू ले रहा होता है। ये again to the best of my experience है, जब मैंने अप्लाई किया था, जब मैं सेलेक्ट हुई थी, उसके बाद जो मेरा वीडियो इंटरव्यू हुआ था उसमें ऐसा हुआ था। तो ये मैं आपको अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रही हूँ, जो अगेन पाँच छः साल पुराना एक्सपीरियंस है। हो सकता है चीज़ें थोड़ी सी चेंज हो गई हों, but to the best of my knowledge जो मुझे पता है वो मैं आपको बता रही हूँ। सो, आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चंस लिखे हुए आएंगे, वो क्वेश्चन पढ़ के आपको उसका रिप्लाई करना है। और जैसे ही आप क्वेश्चन पढ़ लेंगे, आप रिकॉर्ड पे क्लिक करेंगे, फिर आपकी वीडियो रिकॉर्ड होनी शुरू हो जाएगी और आपको वो आंसर करना है। जब आप सेटिस्फाइड हैं अपनी वीडियो के साथ तो आप स्टॉप करके उस वीडियो को सबमिट कर सकते हैं। इसके अलावा वो आपको एक फुल प्रोफाइल भी मांगेगा। ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो उस वक्त मुझे उतने अच्छे से नहीं पता थी।
जिसका मतलब है कि वो आपको ये बोलेगा कि आप अपने आप को हेड टू टो कंप्लीट एक फ्रेम में दिखाएं, अपना फ़ोन अपने आप से इतने डिस्टेंस पे रखें कि वो आपको कम्प्लीटली स्कैन कर पाए। तो आप जब वीडियो इंटरव्यू देने बैठेंगे तो आप अच्छे से तैयार होकर बैठें, बिल्कुल जैसे इंटरव्यू में आप कपड़े पहनते हैं और जैसे आप इंटरव्यू में तैयार होते हैं। और वीडियो इंटरव्यू भी अगर आप क्लियर कर लेते हैं तब इंडिया में मोस्ट प्रोबेबली दिल्ली या मुंबई या कोलकाता या बैंगलोर जैसी सिटीज़ में आपका इंटरव्यू होगा। ज़्यादातर वो दिल्ली ही रखते हैं अपना इंटरव्यू सेंटर, जहाँ पे वो आपको इनवाइट करेंगे कि आप वहाँ आके अपना इंटरव्यू दें। तो ये इसका कंप्लीट प्रोसेस रहेगा। So that was all about this video. I hope it was helpful for you. अगर आपको कोई भी डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, या अगर आप चाहते हैं मैं वीडियो बनाऊँ कि फॉर्म कैसे फिल करना है इसके लिए, तो भी आप मुझे पूछ सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई भी डाउट है ना, जैसे अगर आप जानना चाहते हैं कि क्या क्वेश्चन हमसे पूछेंगे वीडियो इंटरव्यू में या फेस टू फेस इंटरव्यू में क्या पूछेंगे, वो भी आप मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। Again that was all about this video. Thank you very much for watching and stay on the channel.